हेलो गाइज, वेलकम टू स्माट इज अकाडमी और हम गाइज नमबर सिस्टम कर रहे हैं नमबर सिस्टम में हमने क्लासिफिकेशन आप नमबर बढ़ा है और आज हम पढ़ेंगे डिविजिबिलीटी रूल क्या होता है इसके बारे में बात करेंगे अगर हम डिविजिबिल का मतलब होता है किसी एक नंबर को किसी दूसरे नंबर से डिवाइड करना ही हमारा डिविजिबिलिटी रूल कहलाता है और डिविजिबिलिटी रूल हम इसलिए पड़ते है क्योंकि हमें अपना टाइम सेव करना होता है अगर कोई छोटा number है तो वो easily divide हो सकता है लेकिन अगर कोई बड़ा number है तो उसमें बहुत ज़दा time consume होता है और उस time को हमें save करना होता है इसलिए हम divisibility rule पढ़ते हैं देखेगा suppose हम कोई number लेते हैं हम ले लेते है 10 upon 2 देखे 10 upon 2 की value कितनी होती है हमें सब को बता है कितना होती 5 होती है देखे 5 क्यों है यह मैं आपको बताता हूं देखेगा 10 upon 2 equal to 5 यह हमारा 2 है इस 2 में ऐसे किस number का multiply किया जाए कि हमारा 10 आ जाए तो 2 के साथ अगर हम 5 का multiplication करते है तभी हमारा 10 आ सकता है तो इसलिए 10 upon 2 की value 5 होती है अब कुछ और देखते है 12 upon 4 यह value divide करते कितने करे कि हमारा 12 आ जाए तो कितना होगा 3 होगा इसलिए अगर हम 12 को 4 से डिवैड़ करते हैं तो value कितने आती है 3 आती है कुछ और देख लेते हैं 18 upon 9 अगर हम 18 upon 9 की बात करे तो यह कितना आ जाता है देखे 9 में हम किस number का multiply करे कि हमारा 18 आ जाए तो यह क्या होगा हमारा 2 होग इसलिए जब हम 18 को 9 से divide करते हैं तो value हमारी कितनी आ जाती है 2 आ जाती है अब और देखते हैं अगर मैं 0 upon 2 करता हूँ तो ये value कितनी आ जाती है 0 को किसी भी number से divide करते है तो value कितनी आती 0 आती है ये क्यों आती है मैं समझाता हूँ इस 2 में हम किस number का multiply करें कि हमारा 0 आ जाए तो इस 2 में अगर हम 0 का multiply करेंगे तभी हमारा 0 आ सकता है और देखते हैं 0 upon हम 4 कर लेते हैं इसकी value कितनी आएगी 0 आ जाएगी यानि कि इस 4 में हम किस number का multiply करें कि हमारी value 0 आ जाए तो इस फोर में अगर हम 0 का multiply करते हैं तो ही हमारी 0 आती है कुछ और देख लेते हैं हम करते हैं 0 upon 18 equal to कितना हो जाएगा हमारा यह 0 हो जाएगा यह 0 इसलिए हुआ है क्योंकि अगर हम 18 में 0 का multiply करेंगे तभी हमारा 0 आएगा अब देखेगा यह तो मैंने बता है जब हम 0 को किसी नमबर से divide करते हैं अब यह भी हो सकता है अगर हम 2 upon 0 करते हैं 2 upon 0 यह value क्या होगी यह value होती है हमारी infinite होती है देखेगा यह 2 infinite होता है इसमें देखेगा 0 की multiplication अगर हम 2 by 0 करते हैं किसी नमबर को zero से अगर किसी नमबर को zero से divide करते हैं अगर हम 0 by 0 करें, 0 by 0 क्या होती है, यह indeterminate form होती है, मैं लिख देता हूँ, यहाँ पर यह होती है, indeterminate form होती है, यह 0 की indeterminate form होती है, 0 by 0, देखेगा, अगर हम बात करें, यह indeterminate form क्यों होती है, देखेगा, अगर मैं लिखता हूँ, 0 by 0 indeterminate form क्यों होती है, क्योंकि इस 0 में हम हमारे परस कोई एक निश्चित नंबर नहीं होता है कि हम 0 का multiply करके हमारा 0 आजाए देखेगा 0 इस 0 में अगर हम इस 0 की बात करें इस 0 में हम 0 का multiplication 1 का multiplication 2 का multiplication 3 का multiplication 4 का multiplication यह देखेगा and so on अगर हम इस 0 में इन सब का multiply करते हैं तो हमारी क्या आ जाती है वैल्यू जीरो आ जाती है इसलिए जीरो बाई जीरो को इन डिटर्मिनेंट फॉर्म रखा गया है अब देखेगा मैं यहाँ पर जो जीरो से रिलेटिड रूल है वो मैं लिख देता हूँ इससे आपको नोट्स बनाने में बहुत आसानी रहीगी द जीरो इज डिवीजिबल बाई एनी नंबर एनी नंबर एक्सेप्ट एक्सेप्ट क्या होगा एक्सेप्ट जीरो क्योंकि जब हमने जीरो से जीरो को डिवाइड किया रहा था वह हमारा इंडेटर्मेंट फॉर्म आई है जीरो को अगर किसी भी नंबर द्वारा करते हैं तो वो क्या आता हमारा infinite आता है देखेगा जैसे मैंने आपको दहा है two by zero था infinite आता है जब हम zero को किसी number से divide करते है तो क्या आता हमारा यह हमारा zero आता है अब जब हम किसी number को जब हम किसी number को zero से divide करते हैं तो क्या आता हमारा infinite आता लिख देते हैं आपर इफ यह 0 is divisible by any number देखेगा यह मैंने रिखा 0 is divisible by any number except 0 और y versus not possible मतलब हमारा अगर हम 0 by 2 करते हैं तो यह divide हो जाएगा अगर हम करते हैं 2 by 0 तो यह हमारा infinite आता है not possible होता है यह divide नहीं होता है अब देखेगे यह तो होता है हमारा 0 के case में अब हम 1 के case में rule लिख लेते है 1 is not divisible by divisible by any number देखेगा यहां हम बात कर रहे है perfect number की देखेगा 1 by 2 क्या हो जाता है 0.5 होता है लेकिन हम बात कर रहे हैं ताकि हमारा कोई fraction ना आए क्योंकि हम यहां बात कर रहे है divisible की divisible में हैं पर हम यह नहीं चाहरे हैं कि हमारा कोई value fraction में आए इसलिए मैंने लिखाया 1 यहाँ पर लिख देते हैं अभ देखेंगा यहाँ पर लिख सकते हैं आगर वन की बात करता हैं हम यहाँ पर लिख सकते हैं तो कितने आगर्वाइट सकते हैं वरकों करते हैं उसे téhые दोब secondly महाँ ऐसे सकते हैं दो आग्वाइट perfect division चाहिए क्योंकि हमें fraction में value नहीं चाहिए इसलिए यहां लिखा गया है one is not divisible by any number देखेगा यहां पर मैं कुछ भी number वो not divisible लाएगा but any number is divisible by one देखेगा यह लिख देखेगा अगर मैं लिखता हूँ two by one या three by one तो value कितनी आ जाती two आ जाती है इसलिए यह लिखा है one is not divisible by any number but any number is divisible by one तो यह हमारा rule है अब देखेगा अब क्योंकि हम divisibility rule पड़ रहे हैं तो यहां पर two का क्या rule होता है three का क्या rule होता है four का क्या rule होता है इनके बारे हम सब बात करेंगे देखेगा अगर हम बा rule of two देखेगा divisibility rule of two का मतलब होता है यदि कोई ऐसा number जो दो से divide हो जाएगा perfect divide होना चाहिए वही divisible rule of two होता है देखेगा इसका क्या rule होता है अब देखेगे इसी देखेगे बारे में बात करेंगे और फिर उसके बाद four eight sixteen thirty two sixty four इसकी बारे में बात करेंगे तो यहां पर ह हैं पर remove कर देते हैं क्योंकि हमें एक साथ बताने वाले हैं देखेगा two की अगर बात करें तो two में unit place पर हमारा last का जो number होगा वो two से divide होना चाहिए यह last digit last digit अगर हमारी two से divide है तो वो number पूरा पूरा number two से divide होगा अब four के बारे में बात करते हैं अगर last की two digit last two digit अगर divisible है four से तो वो number divide होगा four से अगर हम बात करते eight अगर last के last के three digit divide हो जाता है eight से तो वो number eight से divisible होगा अब हम बात करते 16 की 16 में क्या करते हैं अगर last के four digit अगर last के four digit 16 से divide होता है तो वो number हमारा किसे divide हो जाएगा 16 से divide हो जाएगा अब अब इसी तरह से 32 के हो जाएगा कि अगर last क 5 digit divided होते है 32 तो वह पूरा पूरा number 32 से divided हो जाएगा कि किस तरह से बता सकते हैं कोई number 2 से divided है या 16 से divided है अगर मैं number लिखता हूँ 123456 3126 06 देखेगा अगर मैं यह number लिख देता है और पूशता हूँ कि क्या यह number 2 से divided है देखेगा बहुत बड़ा नंबर है अगर मैं इस नंबर को 2 से डिवाइड करूँगा तो बहुत जाधा टाइम लग जाएगा मैंने आपको क्या बता है 2 का रूल कि लास्ट का अगर डिजिट लास्ट का डिजिट अगर 2 से डिवाइड हो जाता है तो वो पूरा नंबर 2 से अब देखेगा, अगर मैं यह six की बात करता हूं, तो six two से divide हो जाएगा, तो यह number क्या हो गया, यह number two से divide हो जाएगा, अब देखेगा, अगर मैं four की बात करता हूं, last के two digits, last के two digits के अगर मैं बात करता हूं, तो यह क्या हो जाएगा, zero six है, यह पूरा पूरा divide नहीं हो फोर स तो यह 4 से, यह 4 से divisible नहीं है, अब देखेगा, अगर मैं 8 की बात करता हूँ, तो 8 में क्या है, last की मुझे 3 डिजिट लेने है, last के 3 डिजिट, अगर देखेगा, इसके मैं डिवाइड करता हूँ, 206, अगर मैं इसको डिवाइड करता हूँ, 8 से, तो यह पूरा वुरा और यह कितना नीचे आजाएगा, 4 आजाएगा, last के डिजिट कितना आजाएगा, 0, 3, तो 0, 3, 4 से डिवाइड नहीं होगा, तो यह नमबर हमारा 8 से divisible नहीं है, इसी तरह से हम 4 डिजिट का लेंगे, इसी तरह से हम 5 डिजिट का लेकर हम पता कर सकते हैं, कि क्या यह नमब 32 यह 16 से डिवाइड होगा, यह हमारा रूल है, 248, 16, 32 के बारे में, आप देखेगा, मैं यहाँ पर एक चीज और आपको बताते हुए चलता हूँ, अगर हम बात करते हैं, यहाँ पर मैं लिखता हूँ, यहाँ एन इक्वाल टो मैं लिख देता हूँ, 4 और इस नमबर का मै स्क्वाइर करता हूँ, तो यह क्या हो जाता है हमारा, यह अगर मैं एन इकल टो 4 है, और इसका स्क्वाइर करता हूँ, तो वैल्यू कितनी आ जाती है, 16 आ जाती है, देखेगा, अगर एन की वैल्यू टो से डिवाइड हो जाती है, तो एन स्क्वाइर की वैल्यू किस से ड दिखाया है आपको देखेगा यह नंबर है एन इक्वाल टू फोर यह दो से पूरा-पूरा डिवाइड हो जाता है अब मैंने इसका स्क्वाइर किया है कितना 16 है यह 16 फोर से पूरा-पूरा डिवाइड हो जाएगा कुछ और अग्जम पर लेते हैं अगर मैं लेता हूं एन नहीं डिवाइड हो रहा तो n2 मतलब 9 भी 4 से डिवाइड नहीं होगा यह एक रूल है यह देखेगा हमने क्या है यहां पर मैंने रूल लिख दिया है जो मैंने आपको भी बताया है यदि n is divided by 2 then n2 is divided by 4 इसका क्या यूज होगा मैं आपको एक एक्जम पर लेकर दिखाता ह हूं देखेगा यहां पर मैं question लिख देता हूं if n is if यहां पर लिख देता है question लिख रहा हूं मैं यहां पर यह देखेगा यह मैंने question लिखा if n is two digit number and n square इस तरह से है कि last में three four आ रहा है और यहां पर कोई digit रही होगी फिर इसमें पूछा गया है कि find out how many possible value of n यानि कि हमारा two digit का number है देखेगा two digit का number है last में two आ रहा है तो square में कितना last में कितना रहा हूँ हम मान लेते हैं यहां पर मैं बात करता हूं n square जैसे n हमारा कोई number है मान लेते हैं two digit का number है तो obvious यह बात है कि last पर हमारा है क्या रहा होगा इसमें लिखाया है two digit number है और यहां पर कितना रहा ह फोर आ रहा है तो यहां पर unit क्या रही होगी two होगी तभी अगर हम square करते तो हमारा कितना four आता है यानि कि n इस तरह से हो सकता है हमारा n equal to यह space है और यहां पर two है जैसे हम two का square करेंगे तो हमारा four आ जाता है देखेंगा n equal to यह two आ रहा है तो अब यह वैल्यू किस से डिवाइड होनी चाहिए अब देखेंगा अगर हम इस value की बात करें four आ डिवाइड होने का मतलब हुआ कि अगर last के two digit अगर four आ डिवाइड हो जाते है पूरे पूरे तो यानि कि हमारी कोई possible value हो सकती है आप देखेंगा n equal to हमारा space और two यह हमारा कोई number है अब मैंने इसका square किया तो यह value मुझे दी है कि n square equal to space इस पर three four आप देखेंगा अगर यह क्योंकि number अगर यदि हम कोई number है n equal to कोई number है तो उसका square four से divide होना चाहिए क्योंकि मैंने आपको था रूल बताया है अब यह number हमारा four से divide होना चाहिए अब देखेंगा last कि put digit मैंने आपको बताया four का rule क्या होता है अगर लास्ट के two digit four से divide होता है तो वो number हमारा four से divide हो जाता है अब देखेंगा, three four है three four हमारा four से divide नहीं हो रहा है तो यानि कि कोई भी ऐसी possible value नहीं हो सकती कि जो इसकी कंडिशन को सेटिस्फाई कर दें तो यहां पर क्या होगा नो वेल्यू यहां पर एन की कोई ऐसी वेल्यू नहीं है जो इस कंडिशन को सेटिस्फाई कर दें तो एन क्या होगा कोई ऐसी वेल्यू नहीं हो जिकती कि जो इस कंडिशन को हो जाएगा आप देखेगा अगर मैं बात करूँ कोई नंबर है अगर मैं 0 का square करता हूँ तो 0 आ जाएगा 1 का square करता हूँ तो 1 आ जाएगा लेकिन अगर मैं 2 का square करता हूँ तो unit place पर कभी भी 2 नहीं आ सकता तो यह आ सकता है और यह नहीं आ सकता है देखेगा unit place पर मैं बात कर रहा है आप अगर मैं 0 का स्कार करता हूँ तो यूनिट प्लेस पर क्या आएगा 0 आएगा अगर मैं 1 का स्कार करता हूँ तो क्या जाएगा यूनिट प्लेस पर 1 आजाएगा लेकिन अगर जैसे मैं 3 की स्कृयर करता हूँ तो 3 last में नहीं आएगा 9 आएगा अब दिखेगा अगर मैं लिखता हूँ 5-5 unit place पर आसकता है जैसे में अगर मैं square करता हूँ 5 का तो 25-25 के last में क्या है 5 है यानिके unit place पर 5 आजाएगा अब दिखेगा अब मैं लिखता हूँ 7, 7 unit place पर कभी नहीं आ सकता अगर हम किसी number का square कर दे, suppose हम कोई number लेते 47, 47 का अगर मैं square करता हूँ, तो last में कभी भी 7 नहीं आ सकता है, अब देखेगा, अगर मैं 6 लिखता हूँ, 6 हमारा आ जाएगा, कैसे आगा, अगर मैं लिखता हूँ, 36, 36 का square करने का, तो unit place पर मेरा 6 आ अब देखेगा, अगर मैं करता हूँ 8, 8 कभी भी, जैसे मैंने लिखा हाँ, 18, 18 का अगर मैं square करता हूँ, तो last में कभी भी 8 नहीं आ सकता है, अब मैं देखेगा, last unit place पर क्या, 9, 9 के अगर मैं बात करूँ, अगर मैं 23 का square करता हूँ, तो unit place पर 9 आ जाएगा, देखेगा, म कभी नहीं आ सकता देखेगा अगर यही कोशन दिया होता और इस कोशन में बोल दिया होता कि n is two digital number है और n square दे दिया होता हमें three three यहाँ पर last में three three दे दिया होता तो यह कभी possible हो नहीं सकता क्योंकि जब हम किसी number का square करते तो उसके unit place पर कभी भी three नहीं आ सकता है यह two three seven eight य n कोई number लिया है और इसका square कर दिया तो यह value कभी यह value आएगी और यह value कभी नहीं आ सकती है अब देखेगा अगर मैं बात करता हूं कुछ और लिक लेता हूं देखेगा यह तो मैंने n लिया number और इसका मैं square करता हूं देखेगा अगर मैं value लेता हूं यह मैं यहाँ पर इस तो जो नमबर सरके होता है उसका बात होना चाहिए तो अगर मैं मैं इसको इसवार, करता हूं तो यह पुरा पुरा, दिवैड नहीं हो रा है तो यह unit place पर और tenth place पर कभी नहीं आ सकता तो यह नहीं आ सकता अब क्या सकता है अब देखेगा अगर को आप 24 लेता हूं देखे गलास्ट का det है यह तो जो नमबर रहा होगा उसमें लास्ट में टु रहा होगा अब number कोई 2 रहा होगा तो उसका मुझे मैंने square किया है तो last में 4 आगिया है अब इस तरह से आया कि हमारा square करने के बाद number ये रहा है देखें कहां भी कुछ होगा ये मान लेते हैं इस तरह से यहां कुछ रहा होगा देखें कि ये last में कहा 24 है ये 4 से divide हो रहा है 4 से पूरा पूरा divide हो रहा है यानिके unit और 10th place पर 24 आ सकता है अब कौन सा सकता है अब देखेंगा यहां पर अगर मैं 34 नहीं आ सकता है क्योंकि ये तो जब मैंने and कोई value ली है and unit place पर क्या रहा होगा even number रहा होगा 2 रहा होगा और square करूंगा तो last में 4 आ जाएगा तो मैंने बता है जो number 2 से divide हो रहा है तो उसका square 4 से divide होना चाहिए ये 10th place और unit place ये 4 से divide नहीं हो रहा तो ये unit और 10th place पर नहीं आ सकता क्या सकता है 44 देखेंगा 44 आ जाएगा क्योंकि ये देखेंगा जब मैंने किसी number का square करा होगा तो ये हमारा कोई number आया है तो ये देखेगा जो number हमारा n equal to so कोई number मान लेते है वो 2 से तो divide हो रहा होगा तभी unit place पर 4 आया है आप देखेंगा जो number 2 से divide हो रहा है तो उसका square किस से divide होगा 4 से यह 4 से पुरा पुरा डिवाइड हो रहा है आप देखेगा अगर मैं लिखता हूँ 54 यह भी सेम यह है यह देखेगा यह 4 से पुरा पुरा डिवाइड नहीं हो रहा है आप देखेगा 64 यह पुरा पुरा डिवाइड हो जाएगा इसी तरह से अगर हम बात करते 74 यह कभी नही तो से आप धेगे हैं यह अमारा किसे डिंदेगा से इस ऐसा हो सकता है कि यह मैं उस IBM । हाफ करता हूं सबस्छों कर यह सकता है और यह नहीं आ सकता है यह मैं इसलिए आपको बता रहा है जैसे मैंने आपको भी कोशन कराया था कि टुट डिजिट नंबर है और लास्ट में थ्री फोर आ रहा है तो उसे बिना स्वाल करें ही तुरंत मैक्सिमम दो ये तीन सेकेट में उसको कोशन को कर सकते हैं जब आपको रूल बता होगा देखेगा ये मैं ये आ सकता है औ अब देखेगा क्या वैल्यू नहीं आ सकती है उसके बारे में हम बात करेंगे मैंने आपको बता है देखे और ये 16 है ये 16 तू से डिवाइड हो रहा है तो विस भात है इसका जो यूनिट प्लेस और टैंफ प्लेस है इसको फो से डिवाइड होना होगा तभी नंबर वैलि है higher पार इंटे 67 नहीं आ सकता क्योंकि जब हम इसको फोर से डिवायड करेंगे तो यह पूरा पूरा डिवायड नहीं होगा और नमबर लिख लिए दे हैं दिटेखे 36 अगर मैं बात करूँ दिटेखे 36 फोर से डिवायड हो रहा है तो यह आ सकता है अगर नहीं आशकता है क्योंकि ये four से divide नहीं होगा अब दिक्षाइवन्टेशक से अगर हम बात करें तो ये क्या है ये हमारा four से divide हो जाएगा अब ये अगर हम 86 अगर हम बात कर एटीजिक्स की 86 ये दिखेगा four से ये पूरा पूरा divide नहीं हो रहा तो unit place और ten place पर कभी विए 86 नहीं आ सकता है यह तो हमारा हो जाता है इस तरह बेस्ट में आपको कुश्ट्ट करके दिखाता हूँ एक जो मैंने आपको रूल बता है यही ंपर हम अपलाई करेंगे देखेगा कोई नंबर हम ले लेते हैं यह देखेगा यह हमारा कॉश्ट्ट है इसमें पूछा गया है which one is perfect square देखिएगा हम इसे दो तरह से कर सकते या तो हम इनका सबका अलग-अलग square root निकाले तो हमें पता अलग जाएगा कि perfect square क्या होगा लेकिन उसमें बहुत ज़्यदा time consume हो जाएगा तो वो हमें नहीं करना है जो मैंने आपको rule पता है वही हम यहाँ पर apply करेंगे देखिएगा हमने कहा कि 36 यह अगर मैं बात करूँ यह किसी का किसी number का यह square होगा यह भी किसी number का होगा क्योंकि हमें मालूम नहीं है तो यह भी किसी number का हो सकता है यह भी किसी number का square हो सकता है देखेगा क्योंकि हमें बताना है कि perfect square कौन सा होगा तो हमें जो rule पता है वही rule यहाँ पर apply करेंगे rule क्या है अगर कोई number है अगर उसका square करते हैं तो उसका square जो होगा वो force भी divide होगा अब देखेगा मैं यहाँ पर बात करता हो तो unit try this is on a यहां पर हमसे यह नहीं पुछा गया है कि इसका square root क्या होगा तो क्योंकि हमें यहां पर find out करना यह क्योंकि यह तो अगर हमें rule नहीं मालूम है तो हम individual सब का root निकालेंगे तो यह क्योंकि इसमें बहुत चता time कंजू बनजागा यह नहीं करना जो हमें rule पढ़ा है वही rule यह क्योंकि कोई number रहा हुआ उसका अगर हमें square करता हुँ तो फोर से पूरा पूरा divide होता है क्यों यहीं ऐसा case है कि जो फोर से पूरा पूरा divide हो जा रहा है और यह कोई भी number four से last two digits यह four से divide नहीं हो रहे हैं, तो यह कोई भी number perfect square नहीं हो सकता है, यह तो मैंने आपको बता है rule, अब हम चलते हैं, कुछ और rule पढ़ते है, divisibility के, अब हम बात करते हैं, 3 की, क्योंकि अभी हम 3 के बारे में बात कर रहे थे, अब हम 3 के बारे में बात करेंगे, divisibility rule of 3, यहाँ पर लिख द मैं आपको बताऊंगा, कि rule यह किस तरह से बना है, देखेगा, अगर मैं बात कर रहे हूँ, 36 है, देखेगा, यह 36 ऐसा number है, हम easily divide करेंगे, यह कितना आ जाएगा, इसको divide करते हैं, तो के value कितना आ थी, 12 आ जाएगी, यहनि कि 36 3 से divisible है, अब देखेगा, अगर मैं लिखता हूँ, यहाँ पर 92, इसको divide करता हूँ 3 से, यह भी नहीं हो रहा है, अगर मैं लिख देथा हूँ, यहाँ पर मैं लिखता हूँ 3, 1, 3, 6, और इसको divide करता हूँ 3 से, तो यह number हमारे 3 से divide नहीं हो रहा है, यह देखेगा, कैसे निय कि यहाँ आ डिवाइड करके दिखा देता फिर मैं आपको रूल बताऊंगा, 3 1 3 6, 3 1 0 3 3 4 2 1 और यह 16 है, यह कितना आजागा, 5, तो यह 15, रिमेंडर कितना बचा है, 1 बचा, तो यह परफेक्ट डिवाइड नहीं हुआ, तो यह हमें चेक करने के लिए डिवाइड करना है, तो मैं अब से आपको यह डिवाइड नहीं तो क्योंकि हम से यहाँ पर डिवाइड करने के बाद जो वैल्यू आई है, वो नहीं पूछे, बस यह पूछा जाता है, कि यह नमबर 3 से डिवाइड है कि नहीं है, देखेगा, अगर 36 की यह डिजिट है, इन डिजिट को मैं एड कर देता हूँ, तो यह कितना आजाता है, 3 प्लस 6, 3 प्लस 6 कितना होता है, 9 हो जाता है, यह 9, 3 से पूरा पूरा डिवाइड है, मतलब यह नमबर 3 से डिवाइड है, अब जैके 46 की अगर हम बात करें, अब यह डिजिट है, 4 और 6 इनको एड करते हैं, कितना आएगा 10 आएगा, 10 3 से डिवाइड नहीं होगा, तो यह 7 प्लस 6, 13, तो 13 हमारा 3 से डिवाइड नहीं है, तो यह नमबर हमारा 3 से डिवाइड नहीं है, यानि कि अब हम रूल लिख लेते हैं, यह कि आपको समझाने के लिए में क्या, तो रूल हमारा क्या हो जाएगा, अगर कोई हमें नमबर दिया है, तो यहाँ पर मैं नोट करक 3 से डिवाइड हो जाता है, यानि कि वो नमबर 3 से डिवाइड होगा, मैं यहाँ पर रूल लिख देता हूं, sum of digit sum of digit divisible by 3 अगर ऐसा है तो number 3 से divide होगा तो है sum of digit divisible by 3 अगर ऐसा है तो number 3 से divide होगा आप देखेगा कुछ question लेता हूँ मैं आपको question बताता हूँ अगर मैं number लेता हूँ आपर 3, 1, 6, 7, x, 1, 2, 3 अब देखेगा यह कहा हमने यह देखेगा यह question है हमारा अब देखेगा इसमें कहा गया यह number divisible by divisible by 3 then find out value of find value of x देखेगा हमें दिया गया है कि यह number 3, 1, 6, 7, x, 1, 2, 3 यह 3 से divisible है तो x की value क्या होगी मैंने आपको rule बता है यानि कि अगर यह number 3 से divide है मतलब क्या हुआ यानि कि इसका number का addition 3 से divide होगा आप देखेगा हम इन number को add कर लेते हैं तो क्या जागा 3 plus 1 कितना हो जाएगा 3 plus 1 4, 4 plus 6 10, 10 plus 7 कितना हो जाएगा हमारा 17, 17 plus 1, 18, 18 plus 2, 20, 20 plus 3, 23 23 अब देखेगा 23 plus x ये number 3 से divide हमें करना है तो x की value क्या रखे हम, x की value हमें क्या रखनी होगी देखेगा x की value हम क्या रख सकते हैं x की value हम क्या रख सकते हैं, 1 रख सकते हैं मैं यहाँ पर 1 रखूँगा तो यह 24 हो जाएगा 24 3 से डिवाइड हो जाएगा अब और देखते कोई और नंबर की और कोई नंबर रख सकते हैं कि नहीं रख सकते अगर मैं यहाँ पर बात करता हूँ यहाँ पर हमारा 5 अगर मैं यहाँ 5 लिखता नहीं लिख सकता यहाँ पर मैं लिख सकता हूँ 4 लिखा जा सकता है अगर मैं यहाँ 4 लिखता हूँ तो 23 प्लस 4 कितना 27 27 3 से डिवाइड है तो यहाँ पर मैं 3 लिख सकता हूँ 4 लिख सकता हूँ तो यहाँ पर 452327 23 से पुरा-पुरा डिवायड हुजाता है आप देखेगा और मैं नमबर देखता हूँ कि यहां पर x की value क्या क्या आ सकती है अब यहां पर value x की आ सकती है यहां पर हमने 4 हो क्या है अब यहां पर हम लिखते हैं यहां पर अगर हम लिखते हैं 7 यह वगर 23 पलस 7 कितना 30 30 पुरा पुरा 3 से डिवैड हो तो यानि कि 7 भी आ सकता है अब देखेगा अब मैं यहाँ पर लिखता हूँ अगर मैं यहाँ पर वैल्यू लिखता हूँ 10 यहाँ पर मैं नहीं लिख सकता क्योंकि हमारा X क्या है एक डिजिट है यह X हमारा एक डिजिट है तो हम क्योंकि यहाँ पर डिजिट के अगर बात करें तो डिजिट हमारे 0 to 9 ह हो सकती है तो यहां पर X की value 0 से 9 तक हो सकती है यह यानि कि X value कों कों से possible हो सकती है इस case में 48-47 यह तीन values possible हो सकती है जो IS condition को satisfy कर देती है तो इस तरह का question आ सकता है जब हमे रूल पता है तो हम यह apply कर सकते हैं देखेगा यहां हैं पर मैं यह हमारा हो जाएगा three यह पुरह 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 बिवाड हो जाएगा आप देखेगा मैं अगर लिखता हूँ six प्लस one seven seven plus seven कितना फ buna fourteen अगर मैं फ Clin को लिख देता हूँ 12 प्लस two to 12 मूर पुरह पुरह बिवाड हो आप दिखना है कि इस नंबर को में तर्यस दिवाड करना कैसे कैसे करना अगर एकस की वहन में रखता हूँ तो ट्वेंटीफ्र करका बर्द और धेका फूर एक फ跑 तल्प ती्क्रर जाएगानow चेवन दाता हँ तो थर्टे ऋजाएगा ये थर्टी हो जाएगा 7 7 7 7 कितना हो जाएगा 14 हो जाएगा अब मैंने क्या किया है 14 को मैंने लिख लिया है 12 प्लस टू ये 12 पूरा-पूरा 3 से डिवैड हो रहा है तो बचा क्या 2 है तो इसलिए मैंने 2 प्लस एक्स लिखा अब चेक कर लिना है कि ये 2 प्लस X हमारा 3 से divide हो रहा कि नहीं हो रहा आप देखे X की value अगर मैं यहाँ पर 1 रखता हूं तो 3 हो जाएगा 4 रखता हूं तो 6 हो जाएगा और 7 रखता हूं तो 9 हो जाएगा यह सभी number 3 से divide है अब देखे यह इन सबसे बचने के लिए देखे यह छोटा सा number है तो आपने easily addition कर लिय अगर यह number बहुत बड़ा होता तो उसको ऐसे ही eliminate करते हैं और value इस तरह से format करते हैं और इसको check कर लेते हैं फिर यह 3 से divide हो रहा कि नहीं हो रहा तो यह 2 plus X कितना हो जाएगा यह value हमारी 3 से divide है तो X की value क्या हो जाएगी 147 यह value हो जाएगी अब हम आगे move करते हैं यह हमने अगर कोई number दिया है उसके digit को हमें add करना है और check करना है कि वह add करा हुआ नमबर 3 से divide हो रहा की नहीं हो रहा अगर हो रहा है तो मतलब number 3 से divide हो जाएगा अब कुछ और rule देख लेते हैं देखे हमने पढ़ा है two का rule पढ़ा है three का rule पढ़ा है four का rule पढ़ा है अब हम five की बा कर यह तो होगे दिवीजि बिलीटी रूल ओ आवं और फाईं के पिक्षाय में क्क्या होता में वोBACK येन ट्रेज पर आगर जीरो हो यह 5 हो तो वह नंबर क्या होगा यह हमारा 5 से डिवैड हो जाएGa देखेGa अगर मैं प्रेस पर नेटा यह देखेगा यूनिट प्लेस पर क्या रहा रहा यानि कि यह नंबर 5 से डिवाइड हो जाएगा अब लिए 3035675 यह नंबर लिख लेते हैं देखेगा अगर हमें रूल नहीं मालूम तो हम क्या करेंगे इसको डिवाइड करेंगे तो इससे बहुत जादर टाइम कंजूम हो से जाएगा और हमें अपना टांप से करना क्योंक्कि एंग्जाम में दो या तीन घंटे मिलते हैं और में हमें मैक्शकीमां क्योब करना हुआ करना होता है अगर हमें रूल पता आता है यानि कि यह नंबर पुरा पूरा नंबर 5 से डिवाइड होगा तो आगे हमें कुछ नहीं सोच रहा है तो यह नमबर क्या हो फाइसी डिवाइड हो जाएगा देखेगा इससे रिलेटर कैसे कॉशन बन सकते वह मैं आपको समझाता हूँ यह तो मैं आपको रूल बताया है कि यूट प्लेस पर अगर जीरो हो या फाइव हो तो फाइसी डिवाइड हो जात हमारा यह यह हमें कॉशन दिया हुआ है यह नमबर दिया है और बोला गया है कि फाइसे डिवाइड पूरा पूरा डिवाइड हो जाता है तो एकस की अलो में बताने ही क्या करने है देखेगा वह हमें अलिमिनेट कर देना है देखेगा यह फाइस आप में हैं लिख देता ह three plus one और ये one यह कि आ हो जाएगा हमारा देखिएका ये हो जाएगा अगर मैं बात करता हूँ three plus one four four plus one five five plus zero कितना हो जाएगा five हो जाएगा तो ये पुरा-पुरा ये जो है कट जाएगा अब क्या होसा ये ईखिएगा six plus two eight eight plus seven क्या होगा हमारा fifteen fifteen 15 plus X, तो यह क्या हो जाएगा, 15 plus X, 15 plus X, यह देखेगा, अगर मैं इसकी बात करूँ, यह हमारा क्या है, इसका अड़ करने के बात क्या है, 15 plus X आए, मैंने का है, यह पूरा पूरा नंबर डिवाइड हो रहा है, देखेगा, अगर यहाँ पर लिख लेता हूं, 15 plus X, देखेगा X की value अगर मैं रखता हूं, यहाँ पर 0, तो क्या हो जाका 15 आ जाएगा, यह 15 क्या 5 से पूरा पूरा डिवाइड हो जा रहा है, अगर मैं लिखता हूं, यहाँ पर, X S VALU 5 लिख देता हूं, 5 लिख दिया है मैंने, 15 plus 5 कि अतना, 20, 20, पूरा पूरा 5 से डिवाइड हो रहा value क्या हो जाएगी यह x की value हो जाएगी 0 और 5 यह 5 का rule था अब हम बात करते है 6 के बारे में क्योंकि हम rule पढ़े 2 का पढ़ा है 3 का पढ़ा है और हमने 4 का पढ़ा है 5 का पढ़ा है तो अब आती है 6 की बारी तो हम देखते है 6 का क्या rule है 6 का rule देख लेते हैं यह देखेगा यह हमारा 5 का complete हुआ है अब हम divisibility rule of 6 की बात कर लेते हैं divisibility rule of divisibility rule of 6 देखेगा अगर हम divisibility rule of 6 की बारे में बात करते हैं तो इसका क्या rule होता है 6 का अगर हम factor करते है तो कितना आ जाता है 2 आता है 3 आता है यानि कि अगर कोई number 2 और 3 2 2 & 3 से डिवाइड हो रहा है तो वो नमबर 6 के डिवाइड 6 से डिवाइड होगा देखेगा हम छोटा सा एक नमबर लेते हैं हम लेते हैं 18 देखेगा 18 का देखेगा अगर यह नमबर 2 और 3 से डिवाइड हो रहा है तो मतलब 6 से भी डिवाइड होगा देखेगा इस नमबर यह 18 6 से डिवाइड हो जा रहा है क्योंकि 2 और 3 से दोनों से डिवाइड हो जा रहा है कोई और नमबर लिखते हैं अगर नमबर लिखते हैं 3 3 2 6 3 अगर मैं यह नमबर लेखता हूं यह और मुझे चेक करना है कि क्या यह नमबर 2 और यह यह नमबर 6 से डिवाइड है कि नहीं से डिवैड होना चाहिए अब देखेगा unit place पर रखे 3 है यानि कि ये नंबर को से तो डिवैड हो नहीं रहा है अब देखेगा अगर हम 3 की बात करें तो ये पहली हमारी condition गलत हो जाती है रोंग हो जाती है तो ये नंबर हमारा 6 से डिवैड नहीं हो रहा फिर हमें आगे चेक करने के आप सकता नहीं है जब पहली condition गलत हो गई तो ये जो है 6 से डिवैड नहीं होगा तो ये हमारा 6 का रोल है इसी तरह से हम को और example ले लेते हैं हम लेते हैं 6 3 2 6 2 देखेगा ये नंबर है ये नंबर हमने लिया है ये क्या ये 6 से डिवैड है कि नहीं है देखेगा unit place पर 2 है यानि कि ये नंबर पूरा पूरा 2 से डिवैड हो जाएगा अब देखेगा हम देखते है कि क्या ये 3 से डिवैड है देखेगा ये 3 से ये 3 से रिमू कर देंगे ये रिमू कर देंगे ये रिमू कर देंगे क्या बज़े का 2 प्लस 2 2 प्लस 2 क्या होता है ये हमारा 4 हो यानि कि यह नंबर भी हमारा 6 से डिवैड नहीं है अब देखेगा यह तो हमारा रूल हो जाता है 6 का अब रूल हम पढ़ते हैं 9 का 9 का रूल मैं इसलिए पढ़ रहा हूं क्योंकि जो हमने बीच में छोड़ा है 8 क्योंकि 8 का तो मैंने आपको बता है कि यूनिट प्लेस पर अगर यह हमेरे लाज के 3 डिजिट 8 से डिवैड हो जाते है तो नंबर पुरबूरा 8 से डिवैड जाता है 9 की मैं इसलिए कर रहा हूं 7 की जो मैंने छोड़ा है उसको मैं बात में बता हूंगा क्यों बता हूं वह मैं आपको समझाओंगा देखेगा मैं अब बात करता हूं 9 के बारे में और 9 की beauty क्या होती उसके बारे में बात करेंगे divisibility rule of divisibility rule of 9 देखेगा divisibility मैं लिख देते हैं आप़ Divisibility rule of 9 तो 9 की बहुत अची beauty है वो क्या beauty मैं आपको समझाओंगा देखेगा 9 के case में क्या होता है अगर जैसे मैंने 3 के बारे में बताया था उसी तरह से यहा है तो मतलब वो नंबर नाइन से डिवाइड है अब देखें यहां पर मैं एक चीज आपको बताता हूं चलता हूं जो नंबर नाइन से डिवाइड होगा देखेंगा यहां पर मैं एक आपको कोई एक्जम्पल लेकर समझाता हूं देखेंगा मैं लेता हूं यहां पर एट व इसका डिवाइड है, तो यानि कि वो नमबर क्या होगा, अब अगर हम इसकी बात करें, 81 की, 81 9 से डिवाइड है, पुरा-पुरा हमने डिवाइड कर देंगे, क्योंकि छोटा नमबर है, अगर बड़ा नमबर हो जाता है, तो उसकेस में थोड़ा सा टिपिकल हो जाएगा, उ यह 9 3 से भी डिवाइड है यानि के यह नमबर हमारा 81 3 से भी डिवाइड है और यह 9 से भी डिवाइड है 9 से भी पूरा-पूरा डिवाइड हो जाता है और 3 से भी डिवाइड पूरा-पूरा हो जाता है यह इसलिए मैंने यहाँ पर लिखा है यह आपको बताता यहाँ पर बता है कि यह जो नंबर 9 से डिवाइड होगा वो नंबर 3 से भी डिवाइड होगा हम कुछ और एक्जम्पल लेकर दिखाते हैं 1881 देखेगा यह नंबर हमारा 3 से डिवाइड है देखेगा इनको एड करते तो कितना आ जाता है 1 प्लस 8 9 9 प्लस 8 17 17 प्लस 1 18 यह हमारा हो जाता है 18 18 क्या है 3 से डिवाइड है यानि कि यह नंबर हमारा 9 से भी फूरा फूरा डिवाइड हो जाएगा यह आप देखेगा यह तो हो जाता है अब मैं आपको कुछ और एक्जम्पल लेकर बताता हूं दे देखेगा यह नंबर चेक करना है कि हमारा 9 से डिवाइड हो रहा है कि नहीं हो रहा है यह लिग देता हमें is this number divisible by divisible by 9 or not देखेगा यह क्या है यह नंबर दिया है और हमें चेक करना है कि क्या यह नंबर 9 से डिवाइड है यह नहीं है देखेगा एक तो केस ही होता है कि हम इन सब नंबर को add करें और उसके बाद 9 से divide चेक करें कि यह 9 से divide हो रहा कि नहीं हो रहा उससे जो हमें यह addition करना है उससे बचने के लिए हम क्या करते हैं हम यहाँ पर ही check कर लेते हैं जो जो नंबर 9 से divide हो जाता है उसको हम remove कर देंगे देखेगा अगर मैं इसकी यहाँ पर 3, 2,8,1 देखे रहा यह पुरबर divide हो जाएगा 6 प्लस 3 9 यह पुरबर divide हो जाएगा 8 प्लस 1 9 यह पुरबर divide हो जाएगा और 2 हमारे पास वहां टूपलस 2 कितना ह Messiah 2 तो मतलब यह नंबर हमारा नाइन से डिवाइड नहीं होगा यह तो हमारा हो गया कि यह कैसे चेक करते हैं अब देखेगा इससे क्या होता है जो मैंने आपको यह रूल बता है इससे हमारा बहुत जदर टाइम से हो जाता क्योंकि अगर हमें ऐसे करें तो हमारा टाइम इससे हमारा बहुत जाता है यह रहारा नाइन का रूल बात करें क्योंकि मैंने आपको बता है एट क्योंकि हमें पता है अगर एट से कुई नंबर डिवाइड होता है तो उसके लास्ट के थिरी डिजित अगर एट से डिवाइड हो रहे तो वह नंबर हमारा पूरा पूरा एट से डिवाइड हो जाएगा और नाइन के केस में क्या है अगर हम उस नंबर का एडिशन कर द यह कुशन दिया है इसमें पूछा गया है कि हमें value निकालनी है x की और यह बुला गया है कि यह नंबर divisible by 9 है यह divisible by 9 है यह नंबर हमारा 9 से divide है तो हमें x की value निकालनी है करूँगा मैंने जो आपको rule बता है वहीं मैं यहा पर apply करूँगा है यहां पर 57321x और 8 देखेगा यहां पर अगर मैं बात करूँ7 x कितना हो जाता है हमारा 9 हो जाता है इसके remove कर देता हूँ अब देखेगा यहां पर मैं लिखता हो 3 plus 1 कितना 4 4, 4 plus 5 9 हो जाएगा, इसको मैं यह रही भूग कर देता हूँ, अब बचा क्या हमारा, 8, x और 8, तो इसको एड कर देंगे, x plus 8, अब दीखेगा, यह हमारा नंबर 9 से डिवाइड है, तो हमाए x की वैलू क्या रखनी होगी, x की वैलू अगर मैं हहाँ पर 0 रख देता हूँ, कि आगका थो ये तो नहीं हो गा 0-8 के 8 हो जाएगा 9 जाएगा ये 9 से ढ़ने होसेटा सुर्थ इस की वेविवड़र में 1 रख देता हूँ थो जैसे में 1 रहुए खोंकर तो 1-8 कितनी ना 오सए यह 9 9 से डिवाइड है यानी कि X की वैलू कितने हो जाएगी 1 हो जाएगी देखेगा और माझे एक डिजित है और एकस डिजित है और एकस की वैलू 0 तो 9 होती है और तो हम यहाँ पर X value 10 नहीं ले सकते हैं इस से related हम और question लेते हैं हम question लिख लेते हैं यहाँ पर यह देखेगा यह हमारा question है 678 X 43 Y यह divisible by 9 and Y is even find sum of value of A देखेगा यह हमें एक number दियावा है यह बताया गया है कि यह 9 से divisible है और यह भी बताया गया है कि Y की value क्या है हमारी even number है ठीक है तो यह पूछा गया है कि यहाँ पर यह देखेगा यह हमारा question है 678 X 43 Y divisible by 9 and Y is even find sum of value of X यह हमें दिया गया है यह हमें दियावा है और पुछा है कि X की कितनी value possible है और उनका फिर addition करना है तो यहाँ पर लिख लेते हैं 678 X 43 Y हमें पता है कि यह number 9 से divide है तो मैंने आपको rule बताया है कि देखेगा 6 plus 3 क्या तो 9 होता है यह पूरा प्रड़े डिवाइड हो जाएगा तो इसको remove कर देते हैं अब देखी का 7 plus 8 के 15 होता है 15 plus 4 19 19 को अगर हम लिखते है 18 plus 1 तो क्या हो जाएगा हमारा 17 plus 1 18 हो जाएगा तो इसको हम क्या करते हैं यह हमारा हो जाएगा 18 plus 1 अगर हम लिखते है तो 18 मैं आप यहां लिखकर दिखा देता हूँ देखेगा 7 plus 8 कितना होता है 15 15 plus 4 कितना होता है 19 होता है इस 19 को हम लिखते है 1 plus 18 तो 18 क्या पुरपुरो 9 से डिवाइड हो जाएगा तो यह हमें remove कर देना है तो क्या हो जाएगा अब हमारा 1 plus x plus y अब देखेगा हमें यह value निकल के आती है x 1 plus x plus y यह number हमारा 9 से डिवाइड होना चाहिए और हमें बोला गया है कि y की value even number है तो y की value क्या हो सकती है 0 हो सकती है 2 हो सकती है 4 हो सकती है 6 से सकती है और 8 हो सकती है क्यों कि Y1 नमबर अब देखेगा यहां पर हमें यह बताया गया है कि यह नमबर से दिवैड़ है यानि कि अगर मैं यह भी यह हमें 1 होगा यहां भी वन होगा यहां 1 होगा और यहां पर 1 होगा अब देखेगा केवल 0,2, यानि कि य की यह पूसिबल वैल्यू है अब देखेगा यहाँ पर हम देखते हैं कि X की कौन-कौन सी वैल्यू पूसिबल हो सकती है जो इसकंडिस कून सेटिस्फाइ कर दे यानि कि यह नंबर हमारा नाइन से डिवाइड हो जाए देखेगा अगर मैं वन प्लस एट करता हू हो तो9ust4 kully to जाएगा यहाँ फर म मैं यहांब करता हूं यह 9 हो जाएगा यह 9 से पुरा डिवेड हो जाता है अप अगर मैं हो फो देता हूँ नाइन से पूरबस टू कितना होता है 7 7 प्लस 2 कितना होता है 9 हो जाता है यह पुरा-पुरा डिवैड हो जाएगा अब देखेगा अगर मैं यहां लिखता हूँ 1 प्लस 0 1 1 प्लस 8 9 हो जागा पुरा-पुरा डिवैड जागा यानि कि x की possible value कितनी हो जी कि यह value है और हमसे पुछा गया है इसकी addition कितन Sum of यह value देखेगा इसको क 누OOK कर लेते है यानि की x की ऑगर बात करएं हमार पर 8 6 6 4 plus 2 गयर तो value कितनी हो जाएगी यह देखे आड खर लेते है 8 6 तक होता हमारा 14 14 14 प्लस 4 Sum 20 हो जाता है देखेगा यहाँ पर बच्चे क्या गलती करते हुआ वह मैं आपको समझाता हूं यहा पर मैंने यह गलती जानबुज के कि है, आपको समझाने के लिए कि आपको यह गलती नहीं करनी है, देखिए कि मैंने कहा तहां आपको कि x y या a b हो तो उसका value क्या हो सकती है, 0 to 9 हो सकती है, क्योंकि यह digit है, 0 to 9 आसकती है, आप देखेगा, यहाँ पर अगर हम बात करें one zero eight condition satisfied हो जाती है और आगे हम move कर गए ठीक है अब देखेगा यहाँ पर हम nine भी तो लिख सकते हैं यह जानबूज के मैंने छोड़ा था ताकि आपको यहाँ पर focus हो सके आपका ताकि आपको यह पता लग जाए कि यह भी हमें लिखना है यह मैंने इसलिए छोड़ा है यहाँ पर हम nine ले सकते हैं eight one प्लस nine कितना है था ten ten प्लस eight eighteen eighteen क्या हो गया यह हमारा नाइन सीट पुर अफ्रेट डिवैड हो जाएगा तो यह मैंने जान बुझ के छोड़ा था ताकि आपको यह ध्यान रहे कि हमें यहाँ पर क्योंकि x की value x एक digit है और digit zero to nine आ सकती है तो x क value क्या nine over add करनी होगी तो value हो जाएगी हमारी 29 यानि के x की सारी possible value का addition कितना आता हमारा 29 आ जाता है आप देखेगा यह हमारा question है अब हम कुछ इससे कुछ और question करते हैं यह nine की beauty होती है आप बोल सकते है beauty of nine की हमें सारे number add नहीं करने है और जो जो पहले पहले डिवाइड हो जाए रहे हैं उनको हम पहले डिवाइड कर लेते हैं आप देखे हैं यहां पर मैं question लिग लेता हूं यह देखे का यह question है seven four four eight x two four x divisible by seventy two and x greater than y then find the possible value of x and y देखे का यह हमें condition दी है यहां पर क्या कर यह हमें question दिया हुआ है seven four four eight x two four y और बताया गया है कि यह number पूरा पू तो हमें x और y की value निकालनी है और यहां पर x greater than y है यह condition दी है अब इसी condition का use करते हैं हमें x और y की value निकालनी है देखेगा यह कैसे solve करना यह हमें आपको समझाता हूं देखेगा 72 के कर बात करें इसके हम factor करते हैं तो देखेगा 36 into two भी हम कर सकते हैं 18 into four भी कर सकते हैं 8 into nine भी कर सकते हैं तो हमारे इस तरह से factor बन सकते हैं देखिए लेकिन हमें क्या लेना है कि हमारा को प्राइम हमने पढ़ा था previous lecture में को प्राइम of eight nine हमारा कितना आना चाहिए यह हमारा one आना चाहिए तो हमें इसको इस तरह से हमें factor करने है कि हमारा को प्राइम equal to one होना six or two लेता तो इसका को प्राइम कभी भी one नहीं हो सकता इसी तरह से eighteen और four का को प्राइम कभी भी one नहीं हो सकता यानि कि हमें इस तरह के question में ये जिससे में divide करा इसको इस तरह से factorize करना है कि हमारा को factor one आना चाहिए तो 72 का मैंने इस तरह से eight और nine का factor करे है तो इसका को प्राइम कितना है बनाया है यानि कि हमरी condition satisfied हो जाती है अब देखेगा हमने previous हमने question किये है उनमें हमने आपको बताया है कि 8 और 9 के 8 और 9 से divisibility rule क्या होता है उसके बारे में मैंने आपको बताया है देखेगा 8 का divisibility rule क्या होता है two four यानि कि जो last के three digit है वो हमारा eight से divide होना चाहिए है मतलब वो number हमारा eight से divide होगा अगर यहान लिख लिएता हूँ two four y यह number हमारा four से divisible है तो हमारा zero क्या होगा मैंने आपको बताया है यह हमें पूरा-पूरा divide करना eight से तो क्या होगा देखेगा y की value क्या हो सकती है y की value अग zero to nine ले सकता हूँ इसी तरह से x की value zero to nine ले सकता हूँ तो यहाँ पर देखेगा y की value zero हमारा eight से पूरा-पूरा divide हो सकता है और मैं यहाँ पर कोई value नहीं लिख सकता हूँ क्योंकि यह condition satisfy नहीं होगी तो y की value क्या हो जाएगी zero हो जाएगी अब देखेगा यहाँ पर मैं कु क्योंकि मैंने बताया आपको y की value zero to nine हो सकती है तो zero तो मैंने लिख ली अब यहाँ पर eight देखेगा eight मैं यहाँ पर लेता हूँ तो कितना जाएगर two forty eight यह eight से पूरा-पूरा divide हो जाएगा यह पूरा-पूरा divide हो जाएगा यह यह y की possible value कितनी है zero or eight हो सकती है और कोई possible value न बताया है यहां में लिख लेता हूँ यह देखेगा यह मैं बोक्स में कर देता हूँ क्योंकि आपको याद रहे कि y की value zero rate है अब देखेगा मैं यहाँ पर लिखता हूँ seven four four eight x two four y मैंने आपको rule बताया है देखेगा अगर मैं यहाँ पर seven plus two करता हूँ seven plus two कितना nine हो जाए दी का 4 क्या है मारा 4 फ्लस प्लस ऑशा है मारा 16 एंट प्लसिट फ्लस टूर और क्योंकि स्थीन binge 9 for 16 ! फोर इंट फ्लस अगर तो कर देता हूं तो 18 18 प्लस टू यह देखिगा 4 प्लस फोर किया है मारा एड और eight कितना है? sixteen. sixteen plus two eighteen, और क्योंकि देखेगे, मैंने क्या किया? यह मैं आपको समझाता हो, तो, यह मैंने क्या किया है? यह कितना हो जाता है? sixteen, आप इस four मेंसे, मैंने two यहाँ लिख लिया है, और plus two कर दिया है, तो, यह sixteen plus two कितना है? eighteen, eighteen पूरा-पूरा कट जाएगा 9 से तो क्या हमारा 2 बचा है तो क्या हो जाएगा हुमारा इसको हम लेख सकते हैं x plus 2 plus y अब देखेगा यह हमारा आ गया है और यह पुरा हमारा 9 से divide है क्योंकि हमें बताया गया है कि हमारा यह number 72 से divide है तो वैसी बात है की 8 और 9 से भी हमारा पुरा डिवैड हो जाएगा यानि कि x plus 2 plus y यह हमारा 9 से डिवैड होगा आप देखेगा यहां पर मैं यहां पर लिख लेता हूँ इसको x plus 2 plus y देखेगा यहां पर मैंने y की value निकाल चुका हूँ 0 or 8 plus 2 यह देखेगा यह क्योंकि मैं y की value निकाल चुका हूं और मुझे x की value निकाल ली है। अब देखेगा अगर मैं यहाँ पर x की value लिखता हूं 7 अगर एकटे मैं सब्सक्राइब दלא एकटे मुझे on और यहांब फन्सक्राइब होगा अजब इसकी वेल्ल newspapers किक लिए आज पर थैन प्लस एट कतना होगा में 2028 ऐए एकसट thats mortar प्लस एंज से पैन प्लस एटर को लिक्ता होगा हमारा यह इन प्लस यहां पर च Canton keyboard यह 혼자 आब देखिएगा ये दोनों value आ सकती है यानि कि x की possible value क्या है 7 और 8 है और y की possible value कितनी है 0 और 8 है अब देखिएगा एक condition दी थी इसमें कि अब देखिएगा ये दोनों condition satisfied हो रही है कि अगर मैं x की value 7 या 8 रखता हूँ फिर y की value 0 या 8 रखता हूँ तो हमारी condition satisfy हो जाती है यानि कि हमारा जो number है वो 72 से divide हो जाएगा लेकिन एक दूसरी condition भी हाँ पर दी है कि x greater than y है यह condition भी हमें दी हुई है यानि कि अगर मैं 7 की x की value मैं 7 लेता हूँ अगर मैं x की value 7 लेता हूँ तो y की value मैं 8 नहीं ले सकता तो यह क्या ले सकता है 7 और 0 यह value मैं ले सकता हूँ x की value मैं 7 ले सकता हूँ 0 ले सकता हूँ दूसरी value मैं क्या ले सकता हूँ अगर मैं x value 8 ले लेता हूँ x value मैं मैंने 8 ली है तो y की value मुझे 0 लेनी पड़ेगी तो यह मैं value ले सकता हूँ यह दोनो value अगर मैं रिखता हूँ तो मेरी condition satisfy हो जाती है जो question में मुझे दिया है तो यह दोनो condition satisfy होती है 7 0 और 8 0 पे क्योंकि यहाँ पर x की value 2 x की 2 value possible है इसी तरह से y की भी 2 value possible है लेकिन condition d x greater than y है तो x greater than हमें y करना है तो x की value 7 लेनी पड़ेगी और y की value 0 तो एक value तो यह हो जाती है x y की और दूसरी value क्या हो जाती है x की value अगर मैं 8 ले लेता हूँ और y की value 0 लेन यह दूसरी value हो जाती है यानि कि x की value हमारी x और y की value क्या possible हो जाती 7 0 एक यह value आ जाती है और दूसरी value 8 और 0 यह value हमारी आ जाती है अब देखेगा यह तो 9 से related मैंने आपको rule बताय है और question भी कराये है अब हम next individual liberty rule पर चलते है देखेगा हमने अभी पढ़ा है 4 से 2 का पढ़ा है 3 का पढ़ा है 4 का पढ़ा है 5 का पढ़ा है 8 का पढ़ा है और 9 का पढ़ा है 9 से related कुछ और हम नियम पढ़ते हैं 9 से related देखेगा यहाँ पर एक नियम और बनता है 9 का sum of digit का product equal to होता है sum of digit का multiplication देखेगा यह मैंने rule इसलिए गाए थोड़ा सा typical होता है देखेगा मैं एक छोटा question लोगा यह छोटा question इस पर based होगा फिर हम और बड़ा question लेगे यह तोड़ा typical होता है इसलिए मैंने शुरू में यह rule लिख दिया गया है देखेगा अगर मैं बात करता हूँ 12 into 6 देखेगा इसमें बोला गया sum of digit का product देखेगा digit का अगर मैं sum करता हूँ यह हमारा एक digit है इसका वगर मैं 1 plus 2 कितना 3 आता है 1 plus 2 कितना आता है 3 हो गया 3 into 6 कितना होता है हमारा 3 into 6 आता है 18 अगर 18 का मैं sum करता हूँ तो कितना हमारा 9 आजाता है ये तो हमारा ये होगा sum of digit का product आप देखे का sum of digit का multiplication ये हमें digit दी है इसका multiplication करते हैं तो कितना आएगा 72 आएगा 72 अब ये digit है 7 प्लस 2 कितना होता है ये कितना हो जाएगा हमारा ये हमारा 9 हो जाएगा तो ये ही मुझे मै मैं बताने की कोईजिज कर रहा है, यही मैंने रूप लिखा है, sum of digit का product, sum of digit का product equal to sum of digit का multiplication, कुछ और example लिखता हूँ, देखी है, मैं लिखता हूँ, 24 into 6, यह हमारी 24 digit है, इनको add करते है, कितना जाएगा, यह हमारा 6 आजाएगा, 6 into 6 कितना जाएगा, 36 है, अब जाब इनका digit का addition करते हैं, 9 आजाता है, अब देखिएगा, अगर हम 24 into 6 करते हैं, तो हमारा आता है, 144, 144 आता है, अगर हम इसका addition करते है, 1 plus 4 कितना 5 5 plus 4 कितना 9 आ जाता है तो क्या बता है मैंने sum of digit का product equal to होगा sum of digit का multiplication तो ये हमारा rule है अब मैं कोई बड़ा number लेता हूँ फिर उसमें देखते हैं ये ही rule apply करेंगे देखेगा मैं number लेता हूँ 7 5 6 8 multiply 3 4 2 7 into 5 8 4 9 ये मैंने number लिया है ये देखेगा ये question लिखा है 7 5 6 8 into 3 4 2 7 into 5 8 4 9 देखेगा ये हमने question लिखा है और ये rule हम इसमें apply करते है sum of digit का product equal to होगा sum of digit का multiplication ये हम इस पर apply करते हैं देखेगा सबसे पहले अगर हम बात करते हैं यहाँ पर हम सबसे पहले तो में question दिया है ये question दिया है इसका पहले तो multiplication कर लेते हैं value के आती ये check कर लेंगे देखेगा ये वैसे तो possible नहीं है हम इसे calculator से करेंगे ये लिखा है 7 5 6 8 दूसरी value है into करते हैं 3 4 2 7 equal to into दूसरा digit देखते है क्या है ये देखेगा दूसरी digit है 5 8 5 8 4 और ये 9 तो देखते कितने आती है ये आ जाती है 151 696 9500 0 6 4 ये हम यहां पर दिख लेते हैं ये देखेगा ये question है इसका मैंने multiplication किया तो ये value आ जाती है ये मैंने calculator से किया है अब देखेगा अब देखेगा इसमें लिखाया है sum of digit का multiplication ये देखेगा ये मैंने ये हमें number दिया है इसका मैंने multiplication कर लिया है अब इसका क्या करना है sum करना, digit का हमें sum करना है देखते क्या value हैगी अब देखेगा sum करना है क्योंकि यहाँ पर हम 9 से, जो number 9 से divide होगा उसको 9 से divide करते रहेंगे अब देखेगा, यह हमारा 9 से पुरा-पुरा divide हो जाता है यह पुरा-पुरा divide हो जाता है 5 प्लस 4, यह पुरा-पुरा divide हो जाता है अब देखेगा 6 प्लस यह देखेगा, 1 प्लस 5 इसको हम एड़ कर लेते हैं 6 प्लस 6 6 प्लस 6, 12 12 प्लस 6, 12 प्लस 6, 18 तो यह हमारा cancel out हो जाएगा यह 6 और यह six cancel out हो जाता है अब हमारा बचा है 151 यह 151 यह हमारा बचा है यह क्या बचा 151 यानि कि 7 यह हमारा कितना बचा है 7 बचा है आप देखेगा यह तो एक rule 1 plus 5 6 6 plus 1 7 हो जाता है अब देखेगा ये तो हमारा conditional sum of digit का multiplication हम ने कर लिया है अब देखेगा sum of digit का product कैसे करना ये हम आपको दिखाता हूँ देखेगा ये number अगर बात करें तो ये 7 plus 5 12 12 plus 6 ये हमारा 18 हो जाता है तो ये पुरा-पुरा कट जाता है तो क्या बचा 8 बचा है अब 3 plus 4 कितना 7 7 plus 2 कितना 9 तो 7 बचा है आप देखेगा 5 8 5 plus 4 कितना होता है हमारा 5 plus 4 9 और ये 9 तो क्या बचा हमारा 8 बचा है अब देखेगा ये हमारा digit बचा है अब हम इसको multiplication करना है तो 8 into 7 हमारा बक कर लेते कर लेते हैं तो यह क्या हो जाता है छिक्ंट हो जाता है गार स्टीफ एट इंटल एक्टेट थो hijos प्लश प्लसに उनका यह में क mieć इसलोस को केना तो फोर्ट फोर कितना एक इट्च सेवंक आ जाता था है यहां हमारा जाके है आ अब इसका एडिशन करते तो वन प्लस वन कितना वन प्लस सिक्स कितना सैवन आप देखेगा ये सैवन और ये सैवन दोनों से हम है बस नाइन की ये ही ब्यूटी होती है कि ये कंडिशन भी हाँ सेटिस्पाई हो जाती है सम अब डिजिट का प्रोड़क्ट इकल टो होगा सम अब डिजिट का मल्टिबलेकिशन अब देखेगा नाइन से रिलेटेड कुछ और रूल यहाँ पर हम लिख लेते हैं ये सब रूल इसलिए मैं बता रहा हूँ क्योंकि इनका बहुत ज़्यादे यूज होगा जब हम कुश्चन करेंगे तो इससे क्या हमारा टाइम भी बहुत ज़्यादे सेव होगा अब देखेगा नाइन के अगर मैं बात करूँ यहाँ पर मैं ले लेता हूँ यहाँ पर मैं 15 लिया है इसका नमबर हम एड़् करते तो कितना ज़ाता है 6 अजाता है देखेहां 1 प्लस 5 कितना हो चिक साइसाथा है अब देखेगा मैं इसको लिख लेता हूँ 915bow •ी जाता है aún tyre len नाइन प्लस 10 कितना हो जाता है 10 10 प्लस 5 कितना हो जाता है 15 और 15 का add करते तो कितना आजाता है 6 आजाता है और कुछ नंबर लेते हैं हम यहाँ पर लेते हैं 26 2 प्लस 6 कितना हो जाता है 8 हो जाता है अगर मैं यहाँ लेखता है 269 तो देखते कितना आजाता है 2 प्लस 6 कितना होता 8 8 प्लस 9 कितना होता 17 और 17 की डिजिट एट करेंगे तो कितना जाएगा हमारा ये 8 आ जाएगा यानि कि 9 का नंबर के आगे या पीछे आ जाने पर उसके डिजिट के सम में कोई effect नहीं आता है तो यहाँ पर हम एक rule लिख लेते हैं 9 के आ जाने से sum of digit पर कोई effect नहीं पड़ता है तो यहाँ पर लिख देते हैं 9 के आने से 9 के आगे या पीछे आने पर sum of digit sum of digit पर कोई effect कोई effect नहीं पड़ता है ये इसका rule है आप देखिएगा इससे related कुछ हम और rule देखते हैं ये 9 का एक rule है ये मैंने स्टार बना देता हूँ अब देखिएगा ये तो हमारा है अब ये तो 9 के आगे या पीछे आ जाने पर sum of digit पर कोई effect नहीं पड़ता है अब दूसरा rule क्या है वो लिख लेते हैं किसी संख्या को 9 से गुणा करने पर गुणा कर दिया जाए तो sum of digit sum of digit ये देखिगा ये एक rule है मैंने लिखा 9 के आगे ये पीछे आ जाने पर sum of digit पर कोई effect नहीं पड़ता है दूसरा क्या है किसी संख्या को 9 से गुणा कर दिया जाए तो उसका sum of digit भी 9 होता है इससे related कुछ एक example देखता हूँ देखेगा अगर मैं लिखता हूँ 9 into 1 9 into 1 कितना होता है 9 होता है अब देखिगा अगर मैं लिख देता हूँ यहाँ पर 9 into 2 9 into 2 कितना होता होता है हमारा 18 होता है और इसको add करेंगे तो कितना 9 आ जाता है यानिकिए जब मैंने 2 में 9 add संक्या को 9 से गुणा किया है तो उसका sum of digit कितना हम 9 हो जाता है नाइन है हमारा अब वह देख लेते हैं अगर हम 9 इंटू यहाँ पर 9 इंटू करते हैं 6 कर देते हैं तो कितना आता है कितना हो जाता है यानि कि यह हमारी condition यहाँ बर satisfy हो जाती है अब देखेगा इस से रिलेटिड यह हमारा यह तो मैंने 9 इंटू लिखा है अब कुछ और नमबर लिखता है मैं लिखता है 25 इंटू 9 तो हमारे यह होता है तू 25 देखेगा तू इंटू 9 होता है हमारे 225 इसको एड करते है तू प्लस तू फोर फोर प्लस फाइव नाइन हो जाता है अब देखेगा कुछ और एक्जंपर लेते हैं हम लेते हैं 23 इंटू 9 यह हमारा हो जाता है 207 इसको एड करते है तू प्लस जिरो टू टू प्लस सैवन नाइन यह भी हो जाता है यानि कि हमारी एक कंडिशन सैटिस्वाई होती है यानि कि यह एक रूल होता है किसी संक्या को 9 से गुणा कर दिया जाए तो उसका sum of digit कितना होगा 9 होगा अब देखेगा यह हमने 9 की beauty अब हम 9 से related हमने जो भी question possible हो सकते थे वह हमने किया है अब हम आते हैं divisibility rule of 10 के बारे में 10 के बारे में कोई special नहीं है फिर भी क्योंकि यहां पर हम divisibility rule पढ़ रहे है तो 10 बताना जरूरी है देखेगा divisibility rule of यहां पर लिखते है divisibility divisibility rule of 10 अगर इसकी मैं बात करूँ तो unit place पर is zero then number then number is divisible by number divisible by 10 देखेगा अगर मैं लिखता हूँ यहां पर यह है number number is divisible by 10 देखेगा यह तो है हमारा अब देखेगा अगर मैं कोई नंबर लेता हूँ मैं लिखता हूँ 210 यह हमारा 10 से डिवाइड हो जाएगा 1305 देखेगा जै मैंने बता है रूल में क्या बता है कि हमारा last का डिजिट 0 नजी है तो वो नंबर 10 से डिवाइड होगा यहां पर हमारा यह 0 नहीं है तो यह 10 से डिवाइड नहीं होगा हम लिखते है 21050 यह हमारा 10 से डिवाइड हो जाएगा तो देखेगा यह तो 10 का रूल हो जाता है अब हम आते है, devizibility rule of 11, divisibility rule of 11, devizibility rule of 11, 1 by 1 हम सब पढ़ रहे हैं, ये हमारा है, divisibility rule of 11 है, क्योंकि अभी हमने पढ़ा है, 2 का पढ़ा है, 3 का पढ़ा है, 4 का पढ़ा है, 5 का पढ़ा है, 6 का बढ़ा है 7 को मैंने अभी hold करके रखा है 8 का बढ़ा है 9 का बढ़ा है 10 का बढ़ा है अब हम आते है 11 पर 11 का divisibility rule क्या होता है उसके बारे में हम विस्ताफ रूरक पढ़ेंगे हम एक question लेते है 7, 8, 5, 4, 2, 6 यह check करना है कि यह number हमारा 11 से divisible है कि नहीं है देखेगा as question को check करना है तो कैसे करेंगे देखेगा हम यह दोगो की pair बनाएंगे यह दोगो के हम पेर बिना है देखेगा इसका हम difference लेंगे अगर यहां पर 6 होता है, यहां पर 2 होता है, तो मैं 6-2 कर देता है, अगर यहां 6 है, यहां 2 है, तो 6-2 कर देता है, यानि कि मुझे इन दोनों का difference लेना है, difference होता है, 6-2 जो नंबर बड़ा होगा, उसमें से छोटा नंबर माइनस करेंगे, तो यह difference कितना जाएगा, यह 6-2 क कितना जायका, six हो जाएगा, यह six eleven से divide नहीं होगा, तो मतलब यह number eleven से divide नहीं होगा, अब देखेगा, यह six आया, तो कौन कोन से number divide होुगे, देखेगा, अगर इस तरह से sum करने के बाद, zero आता है, 22 आता है, 33 आता है, तो वो number क्या होगा, वो eleven से divide होगा, अगर इस तरह से question आ जाता है इसी को question को हम modify करते हैं अगर आ जाता है 8, 5, 4, 2, 6 यह देखेगा यहां तो दो-दो के pair बन जाते हैं यहां पर दो-दो के pair नहीं बने तब क्या करेंगे देखेगा, यहाँपर अगर हम यहाँपर जीरो बढ़ा लेते तो नमपर फो कोई effect नहीं पड़ेगा, तो यहाँपर क्या, 2-2 के pair बन जाएंगे अब यह कितना हो जायगा यहीश का difference करेंगे तो कितना कितना हो जाएगा, यहाँपर 4 आएगा इसका difference पर ऐसे देखते है जो हमारा 11 से divisible हो गया इस से रेड़ी कुछ कोशन देखते हैं यह देखेगा एक तो मैं यह रूल बता रहा है आपका कि दो-दो के पेर बना रहे हैं और हम यह value निकाल ले हैं और इसे को चेक करें कि कि देखेगा एक दूसरा रूल भी होता है वो में आप साथ साथ बताते वे चलता हूं देखेगा अगर हम 785426 यह नमबर लेते हैं और दूसरा रूल से यह बताया है मैंने इनका डिफरेंस कर लेते हैं अब दूसरा क्या है अल्टर्नेट जो हमारा ओड्नमबर है उनका एड यह और यह 5, यह हमारा 2 है, और यह हमारा 4 है, और यह हमारा 6 है, इनको add करते हैं, तो देखते हैं क्या value आती है, 7 प्लस 5 कितना होता है, 7 प्लस 5, यह हमारा 12, 12 प्लस 2 कितना होता है, यह 14 होता है, आप देखेगा, 8 प्लस 4 कितना होता है, 12, 8 प्लस 4 कितना है, 12 प्लस 6 कितना हो यह हमारा 18 होता है आप देखेँगा 18-11, 14 करेंगे 18-14 ऑपना नहीं है तो यह number डिवाइड नहीं होगा एक तो यह rule हो जाता है कि हम लोगाकि माइनस करेंगे 9zzle camera है और ओर नमबर के नमबर को add करके उसको फिर difference निकालते और चेक करते कि वो 11 से divided है कि नहीं है तो हमारा नमबर 11 से divided हो जाता है कि नहीं हो जी रूल हो जाता है अब देखेगाा, यहाँ पर मैं आपको एक चीज़ आते हुए चलता हूं एक potential लेता और उसको आपको लेकर समझाऊंगा देखेगा question है क्या वो देख लेते हैं यह देखेगा यह हमारा number है इसको check करना है कि 11 से divisible है कि नहीं है देखेगा मैं दोनों method बताऊंगा आपको कैसे करना apply देखेगा यह इनका difference लेते हैं तो कितना आजाएगा इसका difference लेते कितना आज यह हमारा आजाएगा देखेगा यहाँ पर कोई digit नहीं है तो 0 बढ़ा लेते हैं तो इसका difference कितना आजाएगा आजाता है अब देखेगा 2 प्लस 2 कितना आजाता है 2 प्लस 2 4 4 प्लस 1 5 5 प्लस 1 6 हो जाता है देखेगा यहाँ पर अगर हम रुख जाते है तो हमारा number 6 आया है यानिक 11 से divisible नहीं है तो हमें क्या करना है क्योंकि हमारा 6 हमें एक बार और आगे मूग करना है इसका difference लेंगे कितना आएगा हमारा 0 आएगा इसका difference लेंगे तो कितना आएगा 0 आएगा और इन दोनों का difference लेंगे तो कितना आएगा हमारा 0 आ जाएगा तो यह नंबर अग और रेक प्रट पर चलते। और यह ओड यह देख लेते कितना रहा है 2 गा। यह लेते हैं आपको वहां तक मुव करना जहां तक यह हमारा पोजीबल एक नंबर नहीं आ जाता है जैसे हमने इसका डिफरेंस लेंगे तो जीरो आ जाएगा यानिके जीरो हमारा 11 से डिवीजीबल है आप देखेगा मैं एक कुशन लेता हूं जिसमें हमारा डिफरेंस लास तक निकालते है और वह हमारा 11 से डिवीजीबल होता यह नहीं होता उसके बारे में बात करेंगे देखेगा यह देखेगा यह नंबर है 32497 यह दिखाना बताना है कि हमारा यह 11 से डिवीजीबल है कि नहीं है देखेगा मैंने आपको बताया डिफरेंस लेंगे देखेगा यह हमारे 5 डि सबस्क्रांट दृविजिबल नहीं जैसे हम आगे भी मुग कर सकते हैं पू में क्या इस बरेंगे कितना होगा मरए यह 0 आ जाता है अब देखेगा यह 0 आ जाता है यह आप 0 बढ़ा लेंगे तो इसका difference कितना आता है हमारा यह 3 आ जाता है अब 3 का difference कितना आता है 3 और 0 का difference कितना 3 आ जाता है यह 3 क्या है 11 से divisible नहीं है मतलब यह हमारा number divisible नहीं 11 से अब देखेगा जो एक यह method हो जाता है अब हम एड करते हैं देखेगा थ्री फ्लसफोर कितना सेवन सेवन फ्लस सेवन कितना है था हमारा 14 होता है अब दिखिका अब यह यह नॉबर अमारा 11 से ौन नहीं है अब हम 11 पर इस से related question लेते हैं जो इस question का solve करेंगे question में लिख देता हूँ यह question है if a number 587x23 divisible by 11 then find x देखेगा वही rule apply करेंगे 587x23 देखेगा यह हमारे 123456 यह हमारे six digit है तो हम दो-दो के pair बनाएंगे देखेगा इसका difference लेंगे इसका difference लेंगे और इसका difference लेंगे इसका difference कितना आता है यह वन आएगा इसका difference 7-6 आएगा और इसका difference कितना आएगा 3 आएगा देखेगा इसका 3 आएगा अब इसको हम add करते हैं 3 plus 7 10 10 10 plus 11 तो यह कितना जाएगा 11-6 है अब देखेगा 11-6 divisible 11 होना चाहिए तो वह कब होगा देखेगा अगर मैं 11 में से 0- करू अगर मैं 0 लेता हूं तो 11-0 कितना था 11 11 11 से divide हो जाएगा ठीक है अब देखेगा अगर मैं 11 लेता हूं हाला कि मैं 11 नहीं ले सकता हूं क्यों नहीं ले सकता हूं क्योंकि x एक digit है और x की value 0-9 होती है केवल 0-9 ले सकते है तो हम 11 तो ले ही ने सकते हैं तो यहाँ पर x की होगी यह हमारा answer है अब हम नेक्स्ट रूल पर आते हैं रूल हमारा क्या होगा कोई नंबर 7 11 और 13 से divide होना है इसको कैसे check करना है तो यहाँ लिख देता हूं है combined combined divisibility combined divisibility rule of 7 11 और 13 यह कैसे करना है यह मैं आपको बता हूंगा combined divisibility rule 7 11 और यह 13 है देखेगा यह मैंने लिखा है combined divisibility rule of 7 11 और 13 यह हमें सीखना है देखते कैसे देखेंगे यह मैं आपको बताऊंगा हम कोई नंबर ले ले लेते हैं देखेगा यह हमारा है combined divisibility rule of 7 11 13 यह मैंने एक नंबर लिया है हमें क्या करना होगा इस rule में हम 3 3 के pair बनाएंगे अगर 3 pair नहीं बनाए तो हम आगे 0 बढ़ा लेंगे तो हमें 3 pair कर लेंगे देखेगा यह हमारा 865 830 यह देखाना है कि यह क्या 7 11 यह 13 से divide है देखेगा हम चेक करेंगे कि क्या यह 7 11 यह 13 से divide है तो क्या करेंगे हम इसमें 3 3 के pair बनाएंगे यह हमने 3 3 के pair बनाएंगे फिर हम इसका difference लेंगे 865 यह 3 का pair बना है 830 यह एक pair बना है अब हम क्या करेंगे 865 माइनस 830 तो value कितनी आ जाती है 35 अब देखेगा यह 35 7 से divide है 11 से divide नहीं है और 13 से भी divide नहीं है तो यह 7 से divide है अब देखेगा अगर आ जाता है कोई बड़ा number आ जाता है सपोजि मैं यहां पर ही करता हूं यह number ऐ कैसे आ जाता है मैंने बता है 3-3 के pair बनाने 865 830 और इसके बाद यहां पर आ जाता है हमारा यह तेखेगा मैंने यह same number लिखा है 865 830 और यहां लिख लेता हूं मैं 46 क्योंकि मुझे 3-3 के pair बनाने यह 3 के pair यह 2 है तो यह 0 बढ़ा दूँगा अब देखेगा क्या करना है मै यह ओड़ प्लेस है इनको add कर देंगे तो कितना हो जाएगा हमारा 830 प्लस 46 तो कितना हो जाएगा यह हो जाएगा 876 अब देखेगा इसमें से इवन प्लेस के नंबर को हम माइनस कर देंगे 876-8765 तो यह कितना जाएगा 11 हो जाएगा यह 11 जो है 7 से divide नहीं होगा 11 से divide हो और 13 से डिवाइड नहीं होगा तो यह क्या हुआ यानि कि अगर मैं यह नमबर लिख देता हूँ यह नमबर केवल और केवल 11 से डिवाइड है यह नमबर केवल और केवल 7 से डिवाइड है देखेगा अगर कुछ ऐसा आजाता है कि अगर देखेगा 7 into 11 into 13 ये value होती है 1001 ये value होती है 7 into 11 into 13 की value कितनी होती है 1001 ये value होती है अब देखेगा इस से related हम कुछ और question करते हैं मैंने एक table बनाई है ये table है अगर difference जो मैंने आपको बता है difference अगर 35 आता है तो ये 7 से divide होगा 11 और 13 से divide नहीं होगा अगर difference 77 आता है तो ये 7 से divide होजाएगा 11 से divide होजाएगा लेकिन 13 से divide नहीं होगा अगर 91 आता है तो ये 7 से divide नहीं होगा और 11 से divide नहीं होगा लेकिन 13 से divide होजाएगा अगर difference 1001 आ जाता है तो ये 7 से भी divide होगा 11 से भी divide होगा और आपका ये 13 से भी divide होगा ये हमारा command rule है 7, 11 और 13 का आप देखेगा मैं इस से related आपको एक question बताता हूँ यहाँ आपर मैं question लिख देता हूँ देखेगा ये मैंने question लिखा है if a six digit number is found by repeating a three digit number for example 145, 145 and 765, 765 ये देखेगा ये three digit का number है ये आपस मैं repetition करके एक number बनाया 6 digit का तो ये resultant जो है ये क्या केवल 7 से divisible होगा केवल 11 से divisible है केवल 13 से divisible है या फिर हमारा 1001 से divisible है देखेगा यहाँ पर हम 145 हमने लिखा है 145, 145 देखेगा तिन दिन के pair बनाएंगे जब हम इसको इसमें से minus करेंगे 0 आजाएगा अगर हम इसकी बात करें 765, 765 देखेगा अब ये हमारा हो जाता है इसका हम तिन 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 पे pair बनाएंगे अब जब हम इनका difference करेंगे तो 0 आजाएगा इस student जल्द बाजी में क्या करता है कि देखा इसमें देखा only 7 मतलब 0 7 से डिवाड़ है तो ये है जल्द बाजी में कि ये लगा देगा कि ये हमारा 7 हो जाएगा या फिर ये सुझेगा कि 11 भी हो जाएगा ये 30 हो जाएगा लेकिन यहाँ पर मैं आपको एक चीज बरताते वे चलता हूँ देखेगा यहाँ पर 145 145 को हम क्या हम ऐसे लिख सकते है 145 000 प्लस 145 अब देखेगा 145 अगर मैं common ले लेता हूँ 145 अगर मैं common ले ले तो value क्या आजएगी 1000 प्लस 1 ये value कितनी आ जाती है 145 into 1001 अब देखेगा यानि कि ये नंबर क्या है हमारा ये नंबर है 145 into 1001 आप देखेगा ये हमारा 1 थाजऑन है मैंने आपको बता यह किसके बराबर होता है 7 into 11 into 13 ये बराबर होता है यानि कि ये हमारा जो नंबर होगा ये नंबर हमारा इससे divide होगा ये हमारा 1001 से क्योंकि 1001 में 7, 11, 13 तीनों ये include है इसमें 1001 में यानि कि ये हमारा ये जो हमने number बनाया है ये number हमारा केवल 7, केवल 11, केवल 13 से divide नहीं होगा ये हमारा 1001 से divide होगा ये देखेगा ये हमारा question है ये next question है ये value में find out करनी है अगर हम इसकी बात करें ये किस तरह का format है ये देख लेते हैं अगर हम इसको हम ले लेते हैं सबसे पहले x, y, z, x, y, z, देखेगा हम इसको क्या लेख सकते हैं x, y, z, 0, 0, 0, plus x, y, z, यहाँ पर हम x, y, z, को मन लेते हैं x, y, z, को मन लेते हैं क्या हो जाएगा हमारा one zero zero plus one यह आ जाता है हमारा तो क्या हो जाएगा हमारा x y z into one zero zero one अब दिखेगा हम इसकी compare करते हैं इसकी compare हम किस्से करेंगे अब x y z into p q q p इसकी compare करेंगे यह मैं लिख देते हूँ यह one zero यह हमारा one है यह देखेगा यह x y z into p q q p यह हमारा इस तरह से बना है तो इसकी हम compare करते हैं देखेगा x y z तो x y z है आप देखेगा p यह p हो जाएगा हम compare कर रहें तो p क्या हो जाएगा हमारा one हो जाएगा zero q क्या हो जाएगा zero हो जाएगा देखेगा यहाँ पर हम compare कर रहें तो p क्या हो गया हमारा one हो गया और q क्या हो गया हमारा zero हो गया और हमसे पूछा गया है p plus q तो p plus q की value हमारी क्या हो जाएगी P plus Q की value अकर बात करें तो यह होज़ेगी 1 plus 0 equal to 1 तो P plus Q की value हमारी कितनी हो जाती? 1 हो जाती है देखिएगा इसी तरह से अगर हमारा इस तरह से हो यह Q, x, y, x, y तो यह हमारा क्या हो जाएगा? यह हमारा हो जाएगा x, y into 10101 यह हमारा हो जाएगा अगर हमें xy अगर हमें दिया है xy xy इस तरह से दिया है तो यह हमारा क्या हो जाता है xy into 10101 यह हमारा हो जाएगा देखेगा अगर हम यहां लेते हैं 17 17 17 तो यह हमारा क्या हो जाएगा 17 bracket में 10101 यह हो जाएगा कुछ इस तरह का question अगर आता है तो इस त कैसे बनाया जाता है कि इसके बारे में बात करेंगे यहां पर हम लिखते हैं how to make how to make divisibility rule divisibility divisibility rule तो यह है कि बताना है कि हम divisibility rule कैसे बना सकते हैं इसके बारे हम बात करेंगे देखेगा हम बात करते हैं 13 का divisibility rule कैसे बनाते हैं जैसे कि हमारी heading है how to make divisibility rule देखेगा सबसे पहले हम सीखते है 13 का divisibility rule कैसे बनाते हैं इसके बारे हम बात करेंगे देखेगा यह ह हमारा unit place है, unit place into x करेंगे, यह जो value आएगी, जो remaining part इसका बचेगा, उसमें add कर देंगे, तो कितना है, 1 है, अब देखेगा, 13 का हम divisibility rule बना रहे है, तो क्या बताया है, मैंने, जो हमारा unit place है, उस unit place में x का multiplication करेंगे, तो क्या है, 3x हो जाएगा, यह 3x को हमें remaining part में add करना है, तो इसका 13 का 3 तो यहाँ पर आगे है हमारा, तो remaining part बचा हमारा 1 बचा, तो 1 add कर देंगे, अब देखेगा, यहाँ पर हमें x की value लेनी है, x की value हम देखते है, क्या लेनी होगी, ताकि हमारा यह rule बन जाए, देखेगा, अगर मैं x की value यहाँ पर ले लेता हूँ, 1 लेता हू अगर मैं 1 लेता हूँ, तो 3 into 1 क्या होगा हमारा, 3 into 1 क्या हो जाएगा, 3 plus 1 क्या हो जाएगा, 4 13 से तो divide होगा नहीं, तो हम यह तो नहीं ले सकते, x equal to अगर हम 2 ले लेते हैं, x equal to मैंने 2 लिया है, जैसे मैं 2 यहाँ रखोंगा, 3 into 2 क्या होगा हमारा, 3 into 2 क्या होगा हमारा, three क्या होता है three into four plus one यह क्या होता है हमारा यह हमारा हो जाता है 13 हो जाता है यह 13 इस्टे oddин हो जाएगा यहां पर मैं लिए देता हूँ यह हमारा four हे plus one यह हमारा हो जाता है 13 कि कि यह मैंने आपको बता आ है कैसे हमने divisibility- おउन चुरूल बनाना है unit place में हमने cometics in case में four को multiplication करना और जो हमारा resultant आएगा उसको हमें one में जो remaining part है इसका one में add करना है क्योंकि remaining pair हमारा one है तो one में add करना है तो हमारी value क्या हो जाती है यह जाती है आप दिखे है इसको मैं यहां पर note करके लिख देता हूँ कि मैंने 13 से divisible होता है, तो original number भी 13 से divisible होगा, देखेगा, मैंने यह number लिखाया, यह मैंने rule बनाया है, जैसे मैंने unit place था 3, इस 3 में मैंने 4 का multiplication किया है, और remaining part जो बचाया, उसमें add किया है, तो यह 13 आया है, अब यह 13, 13 से divide है, तो जो original number होगा, वो भी 13 से divide होगा, कुछ और example लेकर इ कहता है, यहां 13 के बारे में बात कर रहे हैं, तो इसका unit place, unit place में हमें 4 से multiply करना है, 4 से multiply जैसे हम करेंगे, तो 4 into 4 क्या हो जाएगा, 4 into 4 क्या हो जाएगा, अब 16 को remaining part में add करेंगे, तो क्या हो जाएगा, यह हमारा 26 हो जाएगा, अब 26, 13 से पुरा-पुरा divide हो जाता है, या को remaining part जो बचा उसमेड करेंगे तो 26 है अब यह 23 से पुरा पूरा डिवाइड हो जाता है हम कोई और नमबर ले लेते हैं हम लेते हैं अब देखें यह चेक करना है कि क्या यह 13 से डिवाइड है अब देखें का unit place क्या है 6 है इस 6 की हम multiply 4 में करते हैं देखते कितना है यह 24 आता है अब 24 को हम remaining part में अड़ करेंगे तो 24 यह कितना आ जाता है हमारा 46 तो यह हमारा नमबर यह हमारा 47 होगा नोट डिविजियोल वाई 13 है तो यह 236 यह 13 से डिवाइड नहीं होगा अब देखेंगा 13 के case में मैंने आपको बताया है यहाँ यहाँ पर हम 4 से multiply करते हैं 4 से multiply करते हैं यह 4 जो होता है यह odd factor होता है अब यह सभी के case में अलग-अलग होता है यह 13 के case में 4 ओड फेक्टर है अब हम आते हैं 11 के case में अभी हमने देखा है 13 के case में अब 11 के case में हम देख लेते हैं इसका divisibility rule कैसे बनाते हैं देखेगा इसमें हमें x का multiply करेंगे x और remaining part में add करना है प्लस 1 अब देखेगा x की value हम क्या रखे कि ये हमारा 11 से divide हो जाए देखेगा अगर मैं x की value हाँ रखता हूँ 0 तो ये नहीं होगा 11 की value मैं रखता है 0 नहीं होगा 2 रखोंगा तो भी नहीं होगा तो हमें क्या करना होगा हम चलते minus में क्योंकि अगर मैं हाँ यहाँ पर 10 लिख नहीं सकता क्योंकि x एक digit है x एक digit है और हमें डिजिट लेनी है, 0 से 9 तक, तो हम x equal to 10 नहीं ले सकते, अब हम minus की ओर चलते हैं, जैसी x equal to 0 रखोंगा तो नहीं होगा, x equal to मैं रखतों minus 1, x equal to मैं ने रखाया है, minus 1, x equal to ये मेरा है, ये minus 1 है, अब मैं यहां पर x equal to minus 1 रखता हूं, तो क्या हो जागा, minus 1 plus 1, ये क्य हो जाए हमारा 0 है, तो ये क्या हुआ, 11 से divide हो जाएगा, तो rule क्या बन जाएगा, तो यहां पर देखेगा, जो मैंने 13 के case में लिखा है, वह यहां पर लिखा जाएगा, कि हमारा last digit को minus 1 से multiply करके remaining part में add कर देते हैं, तो हमारा resultant 11 से divide होगा, तो हमारा original number भी 11 से divide होगा, ये получится factor कहलाता है, 0 factor, 13 के case में क्या था, 13 के case में 4 0 factor था, और 11 के case में 1 0 factor है, आप देखेगा, हम यहां पर कोई number लेते हैं, एक छोटा number लेते हैं, जो हम सभी जानते हैं, यहां लेते हैं 1 2 1, हम जानते हैं, ये 11 का square होता है, अब देखेगा, अगर यहां पर य헌़ा unit place है, इस unit प्लेस में माइनस वन का मल्टिप्लिकेशन करता हो तो क्या हो जाएगा माइनस वन हो जाएगा अब माइनस वन को देखे इसकी में बात करता हूँ अगर मैं इसमें माइनस वन का वन इन्टू माइनस वन इकल टू क्या हो जाता माइनस वन हो जाता है इस माइनस वन को मैं यहा हमारा हो जाएगा 11 हो जाएगा तो 11 divided by 11 यानि कि 121 को हम 11 से divide कर सकते हैं आप देखेगा अब मैं कुछ और example लेता हूं यह देखेगा यह हमारा minus है यहापर क्योंकि 1 into minus 1 करेंगे तो minus 1 आएगा आप देखेगा हम लेते हैं 1331 देखेगा इसको multiply यह देखना है कि क्या यह number 11 से divide हो रहा है यह unit place है unit place का multiply tahil —1 में करना है मैंट में multiply करेंगे कितना माइनस आएगा अब इस minus 1 को अब remaining part में हमें add करना है यह हमारा क्या आया है minus 1 equal to क्या हो जाए तो यह हो जाता है है अब इसको हमें मांटस वन को पार्ट में एड़ करना है यह लगब माइनस बन तो यह को हजाएगा यहां से इसको डिवाड करा करेंगे मान justo आ जाएगा तो यही rule फिर यहाँ पर apply कर सकते हैं यह 2 क्या है unit place है इस unit place में हम 2 का minus 1 का multiplication करेंगे तो क्या हो जायगा minus 2 हो जाएगा यह minus 2 हो गया है अब इस –2 को इस remaining part में add करते हैं यह क्या हो जायगा 13 minus 2 है, 11 है यह 11 11 से divide हो जाता है मतलब यह number हमारा 11 से divide हो जाता है अब हम 7 का पढ़ते हैं, अभी हमने पढ़ा है, 13 का पढ़ा है, 11 का पढ़ा है, अब 7 का हम पढ़ते हैं, 7 का भी ही रूल बनाया जा सकता है, 7 का क्या रूल होता है, उसके बारे में हम बात करेंगे, और उसके बाद हम 17 के बारे में बात करेंगे, अब किसी का भी रूल बना स अब देखेगा, इस case में हमें क्या rule बनाना है, हम बात करते हैं, देखेगा, मैंने आपको पता है, unit place को हम x का multiply करते हैं, और plus remaining part जो है, उसको add कर देते हैं, देखेगा, अगर मैं यहाँ लिखता हूँ, 1, तो 4 into 1, 4 plus 1, 5 बजाएगा, तो इससा कोई, हमारा कोई नियम नहीं बनेगा, अब देखेगा, अगर मैं यहाँ लिख देता हूँ, 3, 3 into 4, क्या हुआ हमारा, 13, 12 होगा, 12 plus 1, 13, तो भी कोई rule नहीं बनेगा, अब देखेगा, अब हम minus की ओर चलते हैं, अगर minus 1 मैं यहाँ लि plus 1, तो इस देखते कितनी वेल हो जाती है, 4 into minus 2, minus 8, minus 8, minus 8, minus 8, plus 1 कितना हो जाएगा, यह हमारा हो जाएगा, minus 7, minus 7, 7 से divide है, अब देखेगा, क्या rule बना है, अब rule मैं आपको समझाता हूँ, एक example लेते हैं, और example लेकर आपको समझाएंगे, कि यह rule कैसे काम करता है, देखे यह मैंने लिया है, 63, देखे, यह 63 ले हम जानते है, 7 से divide हो जाता है, 9 आता है इसका, अब देखे, मैंने कहा है कि unit place में minus 2 का multiplication करते है, तो minus 2 का multiplication करेंगे, तो कितना आजाएगा, यह हमारा आजाएगा, minus 2 का multiplication करेंगे, तो minus 6 आजाएगा, अब इस minus 6 को इसमें add करेंगे, minus 6 में एड़ करेंगे तो value कितनी आजाएगी हमारी यह आ जाती है हमारी यह देखेंगे यह हमने minus 2 का multiplication नहीं कहा तो minus 6 आजाता है 07 से divide हो जाता है अब हम कुछ और example लेते हैं हम example लेते है वन 33 देखेगा यह unit place है unit place को हमें माइनस2 से मंटप्ली करना है तो कितना है हो जाएगा हमारा माइनस 2 से डिवाइड नहीं होता है । अब देखेगARE आप सेवन record कितना होता है मानश दो हता है तो होड फेक्टर के अगर बात करें तो होड फेक्टर कितना होता है हमारा वर्ट फैक्टर होता है माईनसी यह हमारा हुआ है सेमन का अब हम पढ़ लेते हैं ऑनन को सब्सक्राइब autres यह हमारा है 17 के case में 17 के case में क्या rule बनता है उसके बारे में बात करते देखेगा unit place 7 है 7 into x करना होगा इस 7 into x को remaining part में add करना होगा remaining part क्या है 1 है आप देखेगा अब यह देखते है 7x plus 1 है यह देखते है कि x की क्या value हैं रहे कि overall value 17 से divide हो जाए देखेगा अगर मैं यहाँ पर 1 रखता होगा 7 7 plus 1 8 हो जाएगा तो 8 7 यह नहीं हो सकता क्योंकि 17 से divided नहीं होगा अब देखेगा तो हमें क्या करना होगा यह अगर मैं 1 2 3 4 5 रखते हैं तो कोई भी फाइदा नहीं होगा हमें minus की और चलना होगा अगर मैं हमता हूँ 0 मैं यहाँ पर 0 रख देता हूँ तो 1 हो सेमने की से नहीं है तो सेमने उन्टी मैंनस 5 कह Lib양 जाय Utila minder फेक्टर हमारा हो जायगा माइनस 5 तो यह हमें याद रखना है अगर 17 आ रहा है यह 17 से ठेंक wir Lad करना है तो उस और फेक्टर लेना है minus 5 odd factor लेना है आप देखेगा कुछ example लेते हैं फिर हम को समझेंगे देखेगा अगर हम लेते हैं हम लेते हैं 2,3,4,7 यह हमने number ले लिया है आप देखेगा हमें पता है कि 17 के case में minus 5 odd factor होता है यानि कि इस unit place को हम minus 5 से multiply करेंगे minus 5 से multiply करा तो कितना आएगा हमारा minus 35 आएगा इस minus 35 को remaining part में add करेंगे तो remaining part में जैसे हम add करते हैं यह देखेगा यह हमने 7 की multiply minus 5 में के रहा माइनस 35 हो जाएगा अब माइनस 35 को remaining पार्ट में ऐड़ करना है देखेगा एड़ करने के बाद 199 आ जाता है याद देखेगे यह माइनस 34 होता है तो यह एड़ करते 200 आ जाता 200 में से माइनस 1 कम कर दो 199 आ जाएगा यही अगर देखेगा अगर हम इसे हम 70 से डिवाइड नही करना चाहते है, तो हम एक बार फिर यही rule apply कर देंगे, यहाँ पर हम minus 5 की multiply करेंगे, minus 5 की multiply करेंगे, तो कितना है? minus 45 आजगा, अब minus 45 को हम remaining part में add करेंगे, तो यह हमारा remaining part है, remaining part में add करेंगे, तो यह minus 45 है, देखेगा, 5 में से 9 जाएगा, तो कितना बचेगा हमारा? यह हमार माइनस कितना बचा यह वैल्यू आ जाती है हमारी तो यह वैल्यू हमारी 17 से डिवाइड नहीं होगा आज के लेक्चर में इतना ही नेक्स्ट लेक्चर में नेक्स्ट टोपिक की और मोग करेंगे धन्यवाद